हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरी चैनल sarla classes में। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, कल मैंने ही कल मैंने इसके बारे में आप लोगों को बताया था कि बिहार राज्य स्वास्थ्य समिति के द्वारा कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा बम्पर भर्ती है, जिसमें कि जिसमें कि चार हज़ार एक सौ दो पोस्ट है और ये स्टाफ नर्स के लिए पोस्ट है और साथ ही इसकी सैलरी भी मैंने बता दी थी कि बीस हज़ार रुपये है। क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस के बारे में भी मैंने एक्सप्लेन कर दिया था। और इसके आगे जो है राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार ने कुछ और नोटिफिकेशंस दिए हैं या कुछ और Instruction दिए हैं, उसके बारे में मैं आज आप लोगों को बताने वाली हूँ कि इसमें क्या-क्या होने वाला है और साथ ही आपको आवेदन को फिल करते समय कौन-कौन से Instruction का ध्यान रखना है ताकि आपका जो एप्लीकेशन है वो पूरी तरीके से पहुँच जाए, अच्छी तरीके से पहुँच जाए या फिर आप अच्छे तरीके से उसको फिल कर सके। तो हम उसी के बारे में बात करेंगे। और जैसा कि मैंने बताया था कि ये इक्कीस बारह दो हज़ार इकतीस बारह दो हज़ार बीस को इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होगा और इसकी ऑनलाइन आवेदन करने की जो लास्ट डेट होगी वह बीस एक दो हज़ार इक्कीस है। तो चलिए दोस्तों, इसमें आगे जो है ये चीज़ें जो नई दी गई है उसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों मैंने आप लोगों को कल बताया था कि यह पूरी तरह कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर है, लेकिन आप सेवन नंबर पर देख पा रहे होंगे इसमें दिया गया है नियोजन पूर्णतः संविदा के आधार पर संप्रति अधिकतम ग्यारह माह के लिए किया जाएगा। आपको ग्यारह माह के लिए रखा जाएगा, लेकिन ये भी कहा गया है कि अगर आपका कार्य जो है वो संतोषप्रद रहता है या सेटिस्फाइड रहता है तो आपको साठ वर्ष की आयु तक के लिए आपको Nhm में रखा जा सकता है, जिसमें कि Nhm के अंतर्गत आरओपी में उक्त पद की स्वीकृति होने पर या, या फिर राशि उपलब्ध होने में से जो भी पहले हो तक की अवधि के लिए विस्तार किया जाएगा। तो ये हो सकता है कि अगर आपका कार्य जो है वो अच्छा रहे, आपका वर्क जो अच्छा रहे, तो आपको इसमें साठ वर्ष तक की आयु के लिए रखा जा सकता है। अब एट नंबर देखते हैं जिसमें कि दिया है संविदा के आधार पर नियोजित व्यक्ति सरकारी सेवक नहीं माने जाएंगे, क्योंकि आप कॉन्ट्रैक्चुअल बेस के लिए रखे जा रहे हैं, लेकिन आपको अगर कार्य संतोषप्रद रहेगा तो आपको साठ वर्ष के लिए रखा जाएगा, लेकिन वो संविदा के पद पर ही होगा, आप सरकारी सेवक नहीं माने जाएंगे। और साथ ही आप नियमितीकरण के लिए कोई भी जो अपना दावा नहीं कर सकते हैं और आपकी जो सैलरी रहेगी वो उसी हिसाब से या बढ़ सकती है या नहीं भी बढ़ सकती है। ठीक है, आगे नेक्स्ट बात करते हैं संविदा पर नियोजन के उपरांत नियोजित स्थान हेतु आप अगर कोई जगह चाहते हैं, अपनी मनपसंद की जगह चाहते हैं, तो आप दो विकल्प ले सकते हैं, परंतु किसी भी स्थान पर नियोजन का अधिकार जो होगा वो बिहार के पास ही रहेगा। आपको दो जगह चूज कर लेना है। नेक्स्ट है टेन में देखते हैं जिसमें कि आरक्षण के बारे में बात की गई है कि आरक्षण किस किस को मिलेगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं, आरक्षण का लाभ जो है उन्हीं को मिलेगा जो बिहार के मूल निवासी हैं, अर्थात जिनका बिहार में उनका रहना हो रहा है उन्हीं को ही आरक्षण का लाभ मिलेगा। और बिहार के बाहर जो है उस राज्य के निवासी को या अभ्यर्थी को आरक्षण का कोई लाभ नहीं मिलेगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र में इसके बारे में पहले से ही बता दिया गया है, इसमें भी कोई आपको लाभ नहीं मिलने वाला है। साथ ही आपको मैं बता देती हूँ कि कौन-कौन से इसमें कॉलम्स दिए गए हैं, कौन-कौन से पॉइंट्स दिए गए हैं, जिसमें कि है अपनी जाति के अनुरूप आरक्षण कोटि के संबंध में पूर्ण रूप से संतुष्ट होने के पश्चात ही आरक्षण कोटि का अंकन ऑनलाइन आवेदन के संबंधित कॉलम में भरेंगे। आपके पास सभी जो दस्तावेज है वो होने चाहिए, तभी आप जो है ऑनलाइन आवेदन पर इसे अच्छे से भरें और कोशिश करें कि सभी दस्तावेज आपके पास उपलब्ध हो और उसी दस्तावेज के अकॉर्डिंग आप या फिर आपके डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग आप उस फॉर्म को भरें। नेक्स्ट है थर्ड में देख रहे होंगे, ऑनलाइन आवेदन करते समय आरक्षण का दावा करने वाले अनुसूचित जाति एवं जनजाति के मामले में स्थायी अधिवास अंचल के अंचलाधिकारी द्वारा हस्ताक्षरित हस्ताक्षरित निवास प्रमाण पत्र एवं जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए। अगर आप विवाहित है तो आपके पति के नाम से होना चाहिए, अगर अविवाहित है तो आप, आपके फादर के नेम से आपका जो अधिवास अंचल के अंचलाधिकारी का उसमें हस्ताक्षर होना चाहिए निवास प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र में, ठीक है, अन्यथा आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। साथ ही उसमें भी दिया गया है कि आप अगर आवेदन करते समय अगर आप अन्य पिछड़ा वर्ग या अत्यंत पिछड़ा वर्ग में भी हैं तो आपको इसी तरीके से ही आपको अपना डॉक्यूमेंट जो है अंचलाधिकारी से हस्ताक्षरित करवाना है, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट एंड आपका कास्ट सर्टिफिकेट। अब बात करते हैं पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए कि क्रीमी लेयर के अंतर्गत नहीं होने संबंधी घोषणा पत्र का होना अनिवार्य होगा। अगर आप पिछड़ा वर्ग या अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी हैं लेकिन आप क्रीमी लेयर के अंतर्गत नहीं आते हैं तो आपके पास उसकी घोषणा पत्र होनी चाहिए। नेक्स्ट है सामान्य प्रशासन विभाग, जिसमें कि बताया गया है इसमें आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों की दशा में अपने स्थायी अधिवास अंचल के राज्य सरकार द्वारा निर्मित जो है परिसंपत्ति प्रमाण पत्र या आय प्रमाण पत्र मान्य होगा। तो आपके पास वो भी चीज़ें आपका ही आय प्रमाण पत्र होनी चाहिए एवं परिसंपत्ति प्रमाण पत्र होना चाहिए। अब नेक्स्ट देखते हैं जिसमें कि सेवन नंबर है सामान्य प्रशासन विभाग बिहार के जो पत्र क्रमांक में है उसमें आ, महिलाओं को उपलब्ध रिक्ति में 35% जो है आरक्षण देय होगा। ठीक है, महिलाओं के लिए स्पेशली इसमें आरक्षण दिया गया है जिसमें कि 35% होगा। साथ ही और कुछ आरक्षण के बारे में बात की गई है जिसमें कि दिया गया है दिव्यांगों को रिक्ति की उपलब्धता की स्थिति में नियमानुसार चार चार परसेंट जो है आरक्षण देय होगा। ऑनलाइन आवेदन करते समय आपको ध्यान रखना होगा कि अगर आप दिव्यांगता के आधार पर आरक्षण का दावा करते हैं तो आपके पास 40 प्रतिशत से अधिक की दिव्यांगता का प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है, ताकि आप उसको कभी भी ज़रूरत हो या कभी भी अगर बिहार जो स्वास्थ्य समिति आपसे उसके बारे में जानकारी लेती है तो आपके पास वो उपलब्ध होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, नाइन नंबर है ये, जिसमें कि दिया गया है कि स्वतंत्रता सेनानियों, किसी भी स्वतंत्रता सेनानियों, उसके पोता पोती नाती नतनी को रिक्ति के उपलब्धता की स्थिति में नियमानुसार जो है दो परसेंट आरक्षण दिया जाएगा। कोई भी भूतपूर्व सैनिक हो या फिर स्वतंत्रता सेनानी हो या जो पेंशन भी उनको दिया जाता है उसके अकॉर्डिंग भी अगर अभी उनको दिया जा रहा है तो वो दो परसेंट आरक्षण के लिए मान्य होंगे, ठीक है। नेक्स्ट है सामान्य प्रशासन विभाग में दिया गया है कि नियुक्ति की जारी प्रक्रिया के बीच आरक्षण कोटि में सुधार या बदलाव नहीं किया जा सकता है। आप इस बात का ध्यान रखें कि अगर आप भूल गए हैं अपना आरक्षण डालना और आपका जो आरक्षण के डॉक्यूमेंट जो है वो बाद में बने हैं और आप अभी उसमें चेंजेस लाना चाहते हैं तो वो चेंजेस नहीं हो सकते हैं, इस बात का भी आप ध्यान रखें, मतलब कोई भी बदलाव नहीं किया जा सकता है। अब बात करते हैं आवेदन शुल्क की या एप्लीकेशन फ़ी की, तो उसमें है एप्लीकेशन फ़ी में दिया गया है, आप देख पा रहे होंगे इसमें प्रत्येक पद हेतु निम्नवत निर्धारित है, जिसमें कि आपका कोटि दिया गया है U R, E W S, B C and M B C. तो इसमें पुरुष के लिए जो है आपको फाइव हंड्रेड देना है, S C S T Bihar domicile जिनका है उनको ढाई सौ रुपये देना है और दिव्यांग जो है उनको ढाई सौ रुपये देना है। और महिला में चाहे वो S U R, E W S, M B C कहीं से भी हो, उनको सभी को ढाई ढाई सौ रुपये निर्धारित किया गया है। सिर्फ जो है पुरुष वर्ग के लिए पाँच सौ रुपये निर्धारित किया गया है और सभी के लिए टू फिफ्टी रुपीज़ जो है फ़ी है। दोस्तों एक और बात बता दूं आप लोगों को, अगर आप दिव्यांगता के अनुरूप अपना परीक्षा शुल्क जमा करते हैं और अगर बाद में भविष्य में आप दिव्यांगता का जो प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं कर पाते हैं या आपके पास अवेलेबल नहीं होता है तो आपको फिर से उसी के हिसाब से जो दिव्यांगता के आधार पर ना हो उसके हिसाब से आपको शुल्क जमा करना होगा। तो आप इसके बारे में पहले अच्छे से जान लें या फिर आपको वहाँ से हटाया भी जा सकता है, या फिर आप अपने आप को परख कर अगर आपके पास दस्तावेज है तभी आप उस तरीके का आवेदन भरें कि आप दिव्यांग हैं, नहीं तो आप डायरेक्टली अपना जो सामान्य के हिसाब से अपना आवेदन जमा करें। चयन का आधार जो है इसमें आप देख पा रहे होंगे कि इसमें सीबीटी होने वाली है। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि क्या इसमें सीबीटी होगी या फिर ये सीधी भर्ती होगी, तो मैं बता दूं कि ये एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा जो कि 4102 पोस्ट के लिए होगा और जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होगा वो 100 नंबर का होगा, कोई इंटरव्यू इसमें नहीं है और सैलरी पर मंथ जो है आपकी कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे बीस हज़ार रुपये होगी। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं कि मेरिट लिस्ट में टाई होने पर आपको कौन से दिशा निर्देश पालन करने होंगे। तो इसमें दिया गया है कि अगर आप अंतिम रूप से सफल विद्यार्थियों की जो मेरिट लिस्ट में आते हैं तो आरक्षण जो है कोटिवार तय की जाएगी। ठीक है, जिसमें कि दो या दो से अधिक अगर समान अंक आते हैं तो उनकी दशा में उनके स्थान का निर्धारण उनकी जन्म तिथि के आधार पर किया जाएगा या फिर उनके एज जो ज़्यादा बड़े होंगे या जिनकी एज ज़्यादा होगी उनको पहले क्रम में ऊपर रखा जाएगा। समान अंक प्राप्त करने एवं समान जन्मतिथि वाले दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों की दशा में उनके स्थान का निर्धारण उनकी शैक्षणिक योग्यता के आधार पर किया जाएगा। अर्थात शैक्षणिक योग्यता वाले अभ्यर्थी मेधा क्रम में ऊपर रहेंगे और उनका नाम जो है मेरिट लिस्ट में ऊपर रहेगा। इसके बावजूद भी अगर उनका जो एक से अधिक जो अभ्यर्थी समान हो तो ऐसे अभ्यर्थियों की वरीयता उनके दसवीं बोर्ड के प्रमाण पत्र में यथा निम्नलिखित नाम के अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में के अनुसार निर्धारित की जाएगी। तो इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे, आप इस चीज़ के लिए कोई दावा नहीं कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए है जो जिसमें कि मेरिट सूची के लिए निम्न न्यूनतम अर्हताएं कितनी होगी। ठीक है, मिनिमम कितना परसेंट आपको लाना है। तो सबसे पहले देख लेते हैं, इसमें चालीस पर सामान्य वर्ग के लिए चालीस परसेंट रहेगा, पिछड़ा वर्ग के लिए thirty six point five percent है, साथ ही अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चौंतीस परसेंट है एवं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिलाओं तथा दिव्यांग उम्मीदवारों के लिए बत्तीस परसेंट न्यूनतम अर्हता अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। नेक्स्ट है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको कौन-कौन सी चीज़ें लानी होंगी। तो इसमें आप देख पा रहे होंगे कि सबसे पहले तो है copy of online filled up application form, जो आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे उसकी कॉपी, पाँच पाँच पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो आप देख लीजिए कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको वेरिफिकेशन के लिए लेकर जाने हैं।
ठीक है, फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ है जिसमें Aadhaar, PAN, driving licence, voter ID, passport कोई भी हो सकता है। जन्मतिथि की प्रूफ आपको लेकर जाने हैं। All educational qualification, marksheet, degree from last date, आप कब तक आपका लास्ट क्वालिफिकेशन है उसके हिसाब से, कॉपी ऑफ वर्क एक्सपीरियंस अगर है तो, या फिर अगर अभी एक्सपीरियंस नहीं है, आप कहीं काम कर रहे हैं तो उसका अपॉइंटमेंट लेटर लेके जा सकते हैं, या अभी तक की एनओसी लेके लेके जा सकते हैं, रिलीविंग लेटर जो है लेकर जा सकते हैं, या लेटेस्ट सैलरी स्लिप भी लेकर जा सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आपको हर तरीके की सुविधा दी गई है। If the candidate is working in any government और government PSU from the competent authority, तो उसको एनओसी लेकर जाना है। साथ ही अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों के लिए जाति प्रमाण पत्र, स्थायी निवास प्रमाण पत्र और महिला उम्मीदवारों के लिए भी पिता के नाम एवं पता से निर्गत प्रमाण पत्र एवं निवास प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है। वही चीज़ें बताई गई है आगे भी आपको कि आप अगर जिस भी पिछड़ा वर्ग की या अत्यंत पिछड़ा वर्ग से आते हैं तो आपके पास हस्ताक्षरित जो प्रमाण पत्र होने चाहिए। आप इस प्रकार इस बात का ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखें। और जो दिव्यांग है उनका प्रमाण पत्र होना चाहिए, स्वतंत्रता सेनानी है उनके पास भी प्रमाण पत्र होना चाहिए कि आप बता सके कि हाँ हम इनके थ्रू या इनके जो है परिवार में आते हैं। तो इस तरीके से आपको पूरी जो प्रमाण पत्र है या सर्टिफिकेट्स है आपको लेकर जाने हैं। ठीक है, तो ये थी दोस्तों पूरी जानकारी कि आपको कौन-कौन से Instruction फॉलो करने हैं अगर आप bihar nhm में कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर अपना फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आपको इन्हीं इन सब Instruction को फॉलो करना होगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर video अच्छा लगा लाइक और शेयर कर दे। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन भी हिट करें ताकि इसी तरह की जानकारियाँ आपको सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।